नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel crack Uppcs में। आज हम इस वीडियो में जेई, एएसओ, एग्रीकल्चर आदि की भर्तियां जो काफ़ी समय से लंबित पड़ी हैं, उनका एग्जाम ही आज तक नहीं हो पाया है, जिसको लेकर UP triple S C pickup भवन पर छात्रों के द्वारा कल धरना दिया गया था, जिसके बाद आयोग की तरफ से कुछ न कुछ संतावना के रूप में तो बयान आना ही था। तो चेयरमैन ने परीक्षा को लेकर क्या बयान दिया है, आइए देखते हैं। ये आज की खबर है कि पुरानी भर्तियों में भी लागू होगा ईडब्ल्यूएस आरक्षण। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग पुरानी भर्तियों में आर्थिक रूप से कमजोरों को 10 फीसदी का आरक्षण का लाभ देने जा रहा है। आयोग ने जिन भर्तियों के लिए पूर्व में आवेदन लिया है और उनकी अभी तक परीक्षाएं नहीं हुई है, ऐसी भर्तियों में आर्थिक रूप से कमजोर पात्र अभ्यर्थियों को लाभ देने के लिए प्रमाण पत्र लगाने का मौका मिलेगा। वही पात्र होंगे जिन्होंने भर्तियों में पहले से आवेदन किया है। राज्य सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोरों की भर्तियों में 10 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था की है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने वर्ष 2016 व 18 में कई ऐसे विज्ञापन निकालकर भर्तियों के लिए आवेदन लिए हैं जिनकी परीक्षाएं अभी तक नहीं हो पाई हैं। आयोग ने इन परीक्षाओं को कराने से पहले क्रमिक विभाग से आरक्षण देने के संबंध में राय मांगी थी। इससे स्पष्ट कर दिया गया कि 1 फरवरी 2019 से पहले अगर विज्ञापन निकालकर आवेदन लिया जा चुका है और परीक्षा अभी नहीं हुई है तो पात्रों को आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। आयोग की बैठक में इस पर विचार विमर्श के बाद पुरानी भर्तियों में आरक्षण का लाभ देने का फैसला किया गया। आयोग ने यह फैसला किया कि एनआईसी से नए सिरे से सॉफ्टवेयर तैयार करा लिए जाएं। इसमें आरक्षण संबंधी प्रावधान कराते हुए पात्रों को आवेदन करने के लिए 15 दिन का मौका दिया जाए। प्रवीण कुमार जी ने कहा कि अधिनियम में दी गई व्यवस्था के आधार पर उन्हीं पात्रों को पुनः मौका दिया जाएगा जिन्होंने आवेदन कर रखा है, इसलिए इसमें किसी तरह की कोई विधिक बाधा नहीं आएगी। फैसले से पात्रों को राहत मिलेगी व आरक्षण का लाभ मिल सकेगा। यानी कि जेई, एएसओ व जेई फोरमैन का विज्ञापन फिर से निकाला जाएगा और जिन छात्रों ने पूर्व में आवेदन किया है उनमें से जो छात्र ईडब्ल्यूएस कोटे में आते हैं उनको अपना कोटा अपडेट करने का मौका मिलेगा। इसके लिए 15 दिन का समय दिया जाएगा। इसके बाद ही परीक्षा होगी। इस प्रक्रिया में भी समय लगेगा और ये भर्तियां अभी और लंबित होंगी। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।